हेल्थ से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Healthy Health यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
आपने विटामिन ई तेल के बारे में सुना होगा, लेकिन क्या आप जानती हैं कि यह आपकी कई समस्याओं को दूर करने में मदद कर सकता है? अल्फा टोकोफेरॉल, जिसे आमतौर पर विटामिन ई के रूप में जाना जाता है, को एक चमत्कारिक औषधि के रूप में कहा जाता है। फैट में घुलनशील एंटीऑक्सीडेंट को त्वचा, बाल, नाखून और समग्र स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है। विटामिन ई एक शक्तिशाली रेडिकल्स से लड़ने वाला एंटीऑक्सीडेंट है जो कोशिका झिल्ली को ऑक्सीकरण से बचाने की क्षमता रखता है। यह ड्राई और डिहाइड्रेटेड त्वचा के उपचार में भी एक आवश्यक उपाय है। आइए जानें इससे आप रोजमर्रा की किन समस्याओं को दूर कर सकती हैं। दूर करें चेहरे के दाग। कई बार पिंपल्स की वजह से चेहरे पर दाग रह जाते हैं। ऐसे में विटामिन ई के ऑयल के साथ मसाज करने से चेहरे पर मौजूद पुराने से पुराने दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। स्ट्रेच मार्क्स से छुटकारा। स्ट्रेच मार्क्स से छुटकारा पाने के लिए विटामिन ई ऑयल बहुत अच्छा उपाय है। विटामिन ई त्वचा के अंदर जाकर काम करता है। यह त्वचा की दूसरी परत को भेदकर और उस पर स्ट्रेच मार्क्स को ठीक करता है। इस प्रकार उपचार स्वाभाविक रूप से और प्रभावी रूप से होता है। ड्राइनेस दूर करें। ऑलिव ऑयल के साथ विटामिन ई तेल का इस्तेमाल त्वचा की ड्राइनेस को दूर करने में मदद करता है। साथ ही यह त्वचा को पर्याप्त और आवश्यक नमी प्रदान करता है। नाखूनों के लिए विटामिन ई उपचार गुणों के साथ विटामिन ई ऑयल रफ, फटे नाखून और क्यूटिकल्स को ठीक करने में मदद करता है। यह एक प्राकृतिक मॉइस्चराइजर के रूप में काम करता है जो नाखूनों को दरारों से बचाता है और उन्हें मजबूत और नमी युक्त रखता है। बालों के लिए vitamin E vitamin E oil और रेगुलर शैम्पू को मिक्स करके लगाना बालों के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। यह मिश्रण बालों और स्कैल्प को कंडीशन करके उन्हें सॉफ्ट, मजबूत और डैंड्रफ से मुक्त बनाता है। फटे होंठों का इलाज। आप फटे होंठों की समस्या से छुटकारा पाने के लिए विटामिन ई कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अलावा अगर आपके होंठों का रंग डार्क हो गया है तो इसे थोड़े से नींबू के तेल के साथ मिलाकर होंठों पर लगाएं, लेकिन इसे लगाने के बाद धूप में बाहर न निकलें। फटी एड़ियों का इलाज। फटी एड़ियों को जल्द से जल्द हाइड्रेट करने की जरूरत होती है। ऐसे में विटामिन ई के चार कैप्सूल को पंचर करें और तेल को फटी एड़ियों पर सीधे लगाएं। इसके बाद कुछ शिया बटर लगाएं और मोजे पहन लें ताकि आपके पैर इसे सोख लें। बिस्तर पर जाने से पहले हर रात ऐसा करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।